कोई भी मॉडर्न हाउस रहता है, आजकल डुप्लेक्स रहते हैं, आप सामने देखते हो उसके घर के बाहर में वुडन टेक्सचर दिया जाता है तो आपको काफ़ी अच्छा सुंदर लगता होगा, वो गारंटी है। लेकिन काफ़ी लोग सोचते होंगे कि ये टाइल लगाई गई है, तो मैं आज आपको बता दूं वो टाइल नहीं होती, वो या तो hpl sheet होगी या तो acp sheet होगी। भले आजकल गेट्स देखते हो, गेट पे भी आपको लगता है कि क्या पता वुड लगाई गई हो, लकड़ी लगाई गई हो, वो लकड़ी नहीं होती, hpl sheet या acp sheet हो सकती है। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं hpl sheet क्या है, कहां कहां उसको लगा सकते हैं, कितना खर्चा उसका आएगा मटेरियल या लेबर का, बेस्ट कंपनी कौन सी है। वैसे ही acp sheet का भी सेम मैं आपको पूरी डिटेल देने वाला हूं और साथ ही कंपैरिजन करेंगे दोनों में से अच्छी कौन सी है, टाइल लगानी चाहिए या एचपीएल या एसीपी। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट देखना। सबसे पहले समझो hpl sheet को। hpl sheet क्या है, वो होती है हाई प्रेशर लेमिनेट, मतलब एक शीट बनाई जाती है जिसमें काफ़ी ज़्यादा प्रेशर डाला जाता है कि उसकी लाइफ ज़्यादा हो, वो अच्छे से कंपोजिट बन जाए, जो ना पानी से ख़राब हो, ना धूप से ख़राब हो, ना कोई उसको टर्माइट खा सके। तो hpl sheet वो है, उसको आजकल लोग क्लैडिंग में यूज़ कर रहे हैं। वो छः एम एम में आपको मिलती है, वो पाँच एम एम में, आठ एम एम में, बारह एम एम में। लोग मोस्टली छः एम एम की hpl sheet बाहर में यूज़ करते हैं और देखने में बहुत अच्छा लुक ये देता है, क्योंकि इसका जो टेक्सचर रहता है इसमें हर एक टेक्सचर आपको मिल जाएगा। वुडन टेक्सचर चाहिए आपको, आ, कुछ कलर चाहिए वो भी मिल जाएंगे। तो ये देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर दिखता है। लेकिन अगर हम बात करें टाइल क्यों नहीं लगाएं, क्योंकि इसकी कॉस्ट रहती है जो हमें मार्केट में एचपीएल की कॉस्ट पड़ती है।
जी? ਆਹੋ।
अगर छः एम एम की मैं बात करूं एक अच्छी कंपनी की, अच्छी कंपनी आगे बात करने वाले हम, तो दो सौ रुपये से स्टार्ट हो जाती है, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, ऐसे बढ़ती जाती है जैसे जैसे ब्रांड चेंज होगा।
हाँ यूवी शीट है।
फिर हम बात करते हैं दो सौ रुपये हमने दे दिया छः एम एम की hpl sheet का मटेरियल का, फिर आपको उसमें जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है वो भी ऐड करनी पड़ती है। तो तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपया पर स्क्वायर फीट हमें ये कॉस्ट पड़ती है एचपीएल अपनी क्लैडिंग में लगाने की, विद मटेरियल मतलब लेबर के साथ, कितनी, साढ़े तीन सौ। और टाइल हमें पड़ती है सौ रुपया पर स्क्वायर फीट। लेकिन टाइल और इसमें क्या है, टाइल का कलर थोड़े टाइम बाद चला जाता है, टाइल के निकलने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। लेकिन hpl sheet जो है एक बार आपने फिक्स कर दी, निकलने के नो चांस, क्योंकि इसको लगाया जाता है पीछे इसके मतलब एल्युमिनियम केसिंग बनती है, उसके ऊपर इस शीट को स्क्रू या रिबिट की हेल्प से लगाया जाता है, तो इसके निकलने के चांसेस कोई नहीं है। hpl sheet एक बार लग गई, उसके कलर जाने के चांसेस कोई नहीं है अगर एक अच्छी कंपनी के आपके ने लगाई है। लेकिन लोकल कंपनी की लगाओगे कलर निकलने के चांसेस है। तो टाइल तो इसके कंपैरिजन में कुछ है ही नहीं, तो टाइल वहां अच्छी है अगर आपका बजट कम है और आप एक वुडन टेक्सचर वुडन लुक देना चाहते हो एचपीएल की तरह, तो वहां लगा दीजिए। लेकिन क्या होगा, तीन चार साल बाद उसका कलर फेंट हो जाएगा और निकलने के चांसेस भी हो जाते हैं। तो अगर आप चाहते हो बजट का कोई टेंशन नहीं है और वुडन टेक्सचर एक मॉडर्न लुक देना चाहते हो, hpl sheet बेस्ट है। कोई कलर भी आप लगा सकते हो, कोई भी छः एम एम का चूज करो, बजट थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन इसकी जो गारंटी रहती है कंपनी देती है 10 से 12 साल। क्या करती है कंपनी? 10 से 12 साल गारंटी देती है, लेकिन ये 15 से 20 साल तक कुछ नहीं होता इनको, थोड़ा मतलब 15 साल बाद थोड़ा डल हो जाएगी, लेकिन निकलेगी नहीं, मतलब रीयूज है, इसको निकाल के बेचोगे रिसाइकिल में भी पैसे आपको मिल जाएंगे। तो एचपीएल एक बहुत बेस्ट ऑप्शन रहता है। लेकिन एचपीएल को पहचानना कैसे? दो किस्म के एचपीएल आते हैं। एक एचपीएल आता है जिसमें क्या होता है, बीच में पेपर और रेजिन को मिक्स करके कंपोजिट बनाया जाता है, उसके ऊपर एक रेजिन की लेयर मारी जाती है जो वाटरप्रूफ रहती है थोड़ी हद तक, लेकिन थोड़े टाइम बाद खराब हो जाती है। वो सिंपल एचपीएल होगा, वो भी यूज़ कर सकते हो, थोड़ा सस्ता रहता है। लेकिन आपको जो यूज़ करना है वो करना है ए एच पी एल, मतलब एच पी एल की एक फॉर्म है, उसको मतलब एडवांस वर्जन बोल सकते हो एच पी एल का, जिसमें क्या किया जाता है, एच पी एल की शीट के शीट के ऊपर बाहर में एल्यूमिनियम की कोटिंग सी रहती है, वो पतली भी रहती है, मोटी भी रहती है, उसी हिसाब से प्राइस रहता है। तो आपको ए एच पी एल लेनी है, हमेशा याद रखना ए एच पी एल जिसकी लाइफ 15 से 20 साल रहती है और वो ना पानी से खराब होगी, ना धूप से, ना उसका कलर जाता है। तो ए एच पी एल लो, थोड़ी कॉस्टली रहती है। जैसे एच पी एल आपको दो सौ रुपये मिल रही है, वो आपको ढाई सौ रुपये मिलेगी, ठीक है, इतना ही फर्क रहता है। तो बेस्ट ऑप्शन है आपके गेट्स के लिए, आपकी एक्सटीरियर के लिए, आपके इंटीरियर के लिए। ये हो गया एच पी एल शीट की बात। फिर इसी में आप बोलते हो कि एच पी एल बहुत महंगा हो गया सर, तो हमें ऐसा ही टेक्सचर चाहिए लेकिन इसमें सस्ता ऑप्शन बताओ। तो सस्ता ऑप्शन होता है ए सी पी। ए सी पी भी सेम चीज है, एल्यूमिनियम कंपोजिट पैनल। तो इसमें क्या होता है, ये पैनल जो रहते हैं सेम एच पी एल की तरह रहते हैं, लेकिन इनकी जो थिकनेस आती है वो तीन एम एम पतले मिलते हैं, चार एम एम और छः एम एम। तो इसमें जो बीच में रेजिन ही रहता है और जो साइड पे जो कोटिंग रहती है वो एल्यूमिनियम की कोटिंग होती है। जैसे ए एच पी एल में था वैसे ही ए सी पी में रहती है, लेकिन इसकी जो लाइफ होती है वो कम होती है एज कंपेयर टू एचपीएल। लेकिन acp sheets जो होती हैं उनको आप बेंड कर सकते हो, जैसी शेप देनी है वैसी दे सकते हो, लेकिन थोड़े टाइम बाद उनका कलर फेड हो जाता है। लेकिन अगर आपको चाहिए कि एक अच्छा ऑप्शन एचपीएल की तरह ही दिखे तो एसीपी वो ऑप्शन है, क्योंकि इसकी जो कॉस्ट बनती है वो अगर हम बात करते हैं छः एम एम की मैंने बात की थी, वो हमें मिला था छः एम एम दो सौ ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट, लेकिन ये छः एम एम आपको मिल जाएगा 130, 140, 150, 160, मतलब 160 70 के अंदर ही रहता है। वैसे ही चार एम एम इसमें थिकनेस में चले जाओगे तो वो आपको अस्सी रुपये से स्टार्ट हो जाएगा, और तीन एम एम चले जाओगे तो वो आपको सत्तर अस्सी रुपये में मिल जाएगा। मतलब ये सस्ता ऑप्शन है एचपीएल का, और इसको भी आप यूज़ कर सकते हो। कुछ अगर आप अच्छी कंपनी का acp sheets लेते हो उसमें आपको कलर फेंड होने के चांसेस नहीं मिलते हैं। कंपनी उसमें भी 10 से 12 साल जो गारंटी देती है, क्योंकि इसमें भी क्या होता है बाहर में एल्यूमिनियम शीट केसिंग होती है तो ये इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती है। तो जो बाहर आप देखते हो वो टाइल नहीं होती है, वो hpl sheet होगी या acp sheet होगी। अब बात करते हैं इसकी अच्छी कंपनी, अगर आपको अच्छी कंपनी की लेनी है, मैं एक चीज़ जरूर मस्ट कहूँगा आपको, अगर बजट का कोई टेंशन नहीं है तो आप एसीपी और hpl sheet लगाओ, लेकिन ब्रांडेड कंपनी का, ठीक है। अगर ब्रांडेड कंपनी का आपको नहीं लगाना है तो फिर वो टाइल लगाने में अच्छा है, क्योंकि टाइल में आपको सौ डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट खर्चा कर रहे हो तो वो ठीक रहेगा, अगर कलर भी जाता तो खर्चा कम होगा। लेकिन एसीपी और एचपीएल में अगर अनब्रांडेड कंपनी के साथ जाते हो तो कलर फेंट होने के चांसेस होते हैं। अनब्रांडेड कंपनी भी अच्छी है, लेकिन उनसे कंफर्म कर लेना है कि कितनी गारंटी दे रहे हो कि अगर कलर इसका गया तो आप रिप्लेस करके दोगे कि नहीं दोगे, क्योंकि बड़ी कंपनीज क्या करती हैं, आपको रिप्लेस करके तक देती हैं। अगर बड़ी कंपनीज के मैं नाम बताऊं तो सबसे पहला नाम आता है इंडिया में एल्स्टोन का। एल्स्टोन की बहुत फेमस है, हर लोकेशन पे मिल जाती है। एल्स्टोन हो गया, आल स्ट्रॉन्ग हो गया, एक एल्स्टोन है A L S T O N E, एक एल स्ट्रॉन्ग है, फिर है यूरो बॉन्ड, यूरो बॉन्ड भी हर जगह मिल जाती है, फिर विर्गो की हर जगह मिल जाती है, फिर एल यू डेकोर की मिल जाती है, हाइना डेकोर की मिल जाती है। ये कुछ कंपनीज हैं, इनका अगर आप लगाते हो थोड़ा खर्चा ज़्यादा पड़ जाता है, तीस चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट महंगी है ये बाकियों से, लेकिन इनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। और एक चीज़ ध्यान रखना, जब भी आपको ये दीवार पे लगवानी है, जो एल्यूमिनियम पीछे केसिंग बनाई जाएगी वो भी अच्छी कंपनी की लेना एल्यूमिनियम केसिंग, और जो रिबिट लगाओगे वो भी अच्छी कंपनी के आपको लेने हैं। और मैं मस्ट कहूँगा, अगर आपको बाहर में अपने घर के डुप्लेक्स के बाहर में ये, अ, hpl sheet लगानी है तो उसमें आप एल्यूमिनियम वाली लेना ए एच पी एल, ठीक है, तो उसकी लाइफ ज़्यादा होती है और ख़राब होने के चांसेस कम होते हैं। बजट कम है तो acp sheets के साथ चले जाओ। तो मेरे ख्याल में आपको लमसम आइडिया मिल गया है एसीपी और hpl sheet का। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने एक लुक दे दो, थोड़ा बहुत खर्चा करो बाहर के लिए भी, जो, अ, एलिवेशंस बनाते हैं लोग, मतलब कंक्रीट की बना रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं, तो उससे बेटर है कि मेरे ख्याल में एचपीएल वगैरह लगाओगे, एक नया लुक भी मिलेगा और लाइफ भी काफ़ी ज़्यादा उस चीज़ की होती है। तो अभी मैं लेता हूँ अलविदा, लेकिन इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है और वीडियो चाहती है उस पर तो मैं ले आऊँगा। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो।